नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel airforce exam paper में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग Airforce Y Group के लिए मैथ के चैप्टर को पढ़ेंगे, अनुपात और समानुपात। और दोस्तों ये इस वीडियो का पार्ट नंबर दो है। अगर आपने इससे पहले का पार्ट नंबर एक नहीं देखा है तो आप लोग उसको भी देख लीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पर आपको मैथ बिल्कुल बेसिक से शुरू हो रहा है। तो दोस्तों अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी करें और दोस्तों अपने दोस्तों के पास वीडियो को शेयर भी करें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों ये अनुपात समानुपात चैप्टर का पार्ट नंबर दो है। यहाँ पर हम लोग दस प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों हम देखेंगे कि किसी भी संख्याओं के बीच का अनुपात कैसे निकालते हैं। तो आप दोस्तों यहाँ पर देखेंगे प्रश्न नंबर एक लिखा हुआ है कि यदि ए अनुपात बी बराबर दो अनुपात तीन और बी अनुपात सी बराबर पाँच अनुपात सात है तो ए अनुपात सी ज्ञात कीजिए। तो देखिए दोस्तों इस सवाल को हम लोग यहाँ पर कैसे सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों आपको यहाँ पर दे रखा है कि ए अनुपात बी बराबर कितना रखा है, आपको दे रखा है दो अनुपात तीन। आपको दोस्तों दे रखा है बी अनुपात सी और कितना रखा है, आपको दे रखा है पाँच अनुपात सात और आपसे कहा गया है ए अनुपात सी ज्ञात कीजिए। दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर समझना है कि जब कभी भी आपको ए अनुपात बी दे रखा हो और बी अनुपात सी दे रखा हो तो आप लोग सबसे पहले वहाँ पर निकालेंगे ए अनुपात बी अनुपात सी। बात को समझिएगा, ए अनुपात बी अनुपात सी आप निकाल देंगे और कैसे निकालेंगे ये समझिएगा। आपको दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले आप लोगों को इसकी गुणा करके, जिन दोनों गुणा करके आप पहले लिखेंगे। जैसे आपका पहले है पाँच गुणा दो मतलब आपको हो जाएगा दस अनुपात। फिर दोस्तों आपको इसकी गुणा करनी है, ठीक है, इसकी नहीं करनी है, आपको इसकी गुणा करनी है। पाँच तिया पंद्रह अनुपात तीन सत्ते इक्कीस। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर अनुपात को निकाल देंगे। कितना आपका आएगा, पाँच दूना दस अनुपात पंद्रह अनुपात इक्कीस। दोस्तों आपसे यहाँ पर पूछा क्या गया है, आपसे कहा गया है दोस्तों ए अनुपात सी ज्ञात कीजिए। ए अनुपात सी ज्ञात कीजिए। तो आप यहाँ पर कैसे निकालेंगे, देखिए ए वाला आपका यहाँ पर है, सी वाला आपका यहाँ पर है, ठीक है। देखिए ए वाला है दस, सी वाला है इक्कीस, तो आपका आएगा दस अनुपात इक्कीस। तो दोस्तों इस तरीके से आपका सवाल नंबर एक सॉल्व हो जाएगा और आपका आंसर आएगा दस अनुपात इक्कीस। अब दोस्तों इसके बाद हम इसी सवाल को दूसरे तरीके से लगाकर सॉल्व करेंगे और फिर देखेंगे कि हम किस प्रकार से सवाल को वहाँ पर लगा सकते हैं। तो दोस्तों आप क्या करेंगे, आपको रखा है ए अनुपात बी दो अनुपात तीन और बी अनुपात सी पाँच अनुपात सात आपको दे रखा है, तो आप इसको नोट करेंगे। ए अनुपात बी का मतलब ए अपान बी बराबर आपका है कितना, दो बटा तीन, ठीक है, कितना आपका है, आपका है दो बटा तीन। और दोस्तों आपका बी अपान सी जो है वो कितना है, वो आपका है पाँच बटे सात।
दोस्तों आप एक काम करेंगे, आप देखेंगे इन दोनों में कौन सी चीज़ ही दोनों जगह है। आप देखें यहाँ पर, यहाँ पर आपका बी है, यहाँ पर बी है और यहाँ पर बी है तीन, यहाँ पर बी है पाँच। तो देखिए दोस्तों आपको इसको बी वाले पार्ट को सेम करना है। तो इसको इसको सेम करने के लिए काम कर सकते हैं आप लोग। आप अगर इसमें पाँच से गुणा कर दें, अगर आप लोग इसमें तीन से गुणा कर दें तो देखिए पाँच तिया पंद्रह और तीन पंचे पंद्रह बिल्कुल सही है। तो आप यहाँ पर भी पाँच से गुणा करेंगे और आप यहाँ पर भी तीन से गुणा कर देंगे। तो आपका दोस्तों यहाँ पर बनेगा ए बटा बी कितना बनेगा, आपका बनेगा दस बटा पंद्रह। और यहाँ पर दोस्तों आपका बी बटा सी कितना बनेगा, ये दोस्तों आपका बनेगा पंद्रह बटा इक्कीस। अब दोस्तों आप देखिएगा तो आपका बी का मान बिल्कुल सेम हो गया है। आपसे कहा गया ए अनुपात सी बताइए, तो ए अनुपात सी कितना है, ए वाला है दस, सी वाला है इक्कीस, तो आपका आ गया दोस्तों दस अनुपात इक्कीस। आपको जो तरीका अच्छा लगा हो आप उस तरीके से यहाँ पर सवाल को लगा सकते हैं। और आपका जो राइट आंसर है वो कौन सा है, ऑप्शन नंबर बी वाला। चलिए दोस्तों इसके बाद हम देखते हैं प्रश्न नंबर दो को। और यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे कि आपका सवाल नंबर दो यहाँ पर लिखा हुआ है, यदि टू ए बराबर थ्री बी बराबर फोर सी है तो ए अनुपात बी अनुपात सी किसके बराबर है। तो यहाँ पर भी आपको समझना है कि ये सवाल आपका कैसे सॉल्व होगा। देखिए जब भी आपको इस टाइप से सवाल दे रखा हो और आपसे कहा जाए ए अनुपात बी अनुपात सी आप निकाल दीजिए, तो बिल्कुल सिंपल सा आपको यहाँ पर काम कर देना है। क्या काम करना है, आपका जो यहाँ पर इसका गुणांक है ना, ए का गुणांक है, बी का गुणांक है, सी का गुणांक है, आप इसको एक के बटे में कर देंगे। कहने का मतलब है जो आपका ए अनुपात बी अनुपात सी जो बनेगा वो कितना बनेगा, बनेगा एक बटा दो अनुपात एक बटा तीन अनुपात एक बटे चार। यही दोस्तों आपका अनुपात होगा। लेकिन आपको आंसर में इस प्रकार से नहीं रखा है तो इसको थोड़ा आप सही करिएगा। सही करने का मतलब यहाँ पर मेरा कहने का मतलब यहाँ पर ये हो रहा है कि आप दो तीन चार का एलसीएम निकालिए, कितना आपका आएगा, आपका एलसीएम इसका निकल के आएगा बारह। तो आप इस पूरी संख्या में आप लोग बारह से गुणा कर देंगे। तो गुणा करेंगे, देखिए कैसे होगा गुणा। देखिए आप लोग एक बटा दो यहाँ पर आपको बारह से गुणा करना है, अनुपात एक बटा तीन यहाँ पर दोस्तों आपको बारह से गुणा करना है, अनुपात एक बटे चार यहाँ पर भी आपको बारह से गुणा कर देना है। अब इसको आप लोग हल कर दीजिएगा, दो इक्कन दो, दो छंग बारह, तो आपका पहला हो गया छः अनुपात तीन इक्कन तीन, तीन चौका बारह आपका दूसरा हो गया चार अनुपात चार इक्कन चार, चार तीन और आपका हो गया तीन, तो छः अनुपात चार अनुपात तीन। और ऑप्शन के दोस्तों यहाँ पर बात करेंगे तो आपका बी वाला बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है। छः अनुपात चार अनुपात तीन आपका ए अनुपात बी अनुपात सी निकल के यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे प्रश्न नंबर आपके लिए तीन नंबर है, इसको आप देखिएगा। आपसे कहा गया है यदि ए अनुपात बी दो अनुपात तीन, बी अनुपात सी चार अनुपात पाँच है तो ए स्क्वायर अनुपात बी स्क्वायर अनुपात बी सी ज्ञात कीजिए। देखिए आपको यहाँ पर ए बी और बी सी में आपको अनुपात रखा है, तो सबसे पहले आप एक काम करेंगे, आप तीनों में अनुपात निकाल देंगे। कहने का मतलब है यहाँ पर दोस्तों आप नोट करेंगे ए अनुपात बी आपको रखा है दो अनुपात तीन, आपको रखा है बी अनुपात सी कितना रखा है आपको, आपको रखा है चार बटा पाँच मतलब अनुपात पाँच। तो आप यहाँ से सब में अनुपात निकाल देंगे, किसमें किसमें, ए अनुपात बी अनुपात सी। कैसे निकलेगा, सबसे पहले इसको गुणा करें इसमें तो चार दूना आपका होगा आठ अनुपात, फिर इसमें गुणा करिए चार तिया कितना होगा बारह अनुपात, फिर पाँच तिया पंद्रह। दोस्तों इस प्रकार से आपका यहाँ पर सब में अनुपात निकल के आ गया है, ठीक है। अब आपको इसका मान निकालना है, तो देखिए यहाँ पर आपसे कहा गया है कि ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर ए का मान कितना आठ, तो आप दोस्तों कर देंगे आठ का स्क्वायर अनुपात, बी स्क्वायर का मतलब बारह, तो बारह का स्क्वायर कर देंगे आप लोग यहाँ पर अनुपात, बी सी का मतलब कितना है बारह गुणा पंद्रह, इतना आपका हो जाएगा, ठीक। गुणा करिए, देखिए आठ का वर्ग होता है चौंसठ अनुपात, बारह का होता है एक सौ चवालीस अनुपात, और यहाँ पर दोस्तों आप कितना हो जाएगा आपका यहाँ पर देखिए बारह गुणा पंद्रह, आप ऐसे ही रहने देंगे, कोई समस्या आपको यहाँ पर नहीं होने वाली भी, ठीक है। थोड़ा इसको काटेंगे भी, तो आप यहाँ पर दोस्तों चार से काट दीजिएगा, ठीक है। देखिए चार से काटेंगे आपका जाएगा सोलह बार, चार से काटेंगे चार तिया बारह, चार छः चौबीस, चार तिया बारह, तो आपका हुआ सोलह अनुपात छत्तीस अनुपात पंद्रह तिया पैंतालीस, तो सोलह छत्तीस पैंतालीस, सोलह छत्तीस पैंतालीस का मतलब दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी वाला बिल्कुल राइट आंसर बी वाला होगा, ठीक है, सोलह छत्तीस पैंतालीस। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर भी आपका अनुपात वाला सवाल है और यहाँ पर कह रहा है कि यदि ए बराबर बी का चार बटे पाँच और बी बराबर सी का चार बटे पाँच बटे दो हो तो ए अनुपात सी ज्ञात कीजिए। देखिए दोस्तों यहाँ पर भी हम लोग सवाल को कैसे लगाएंगे, देखिए ए बराबर बी का चार बटे पाँच, नोट करिए इसको, ए बराबर कितना है, ए बराबर दोस्तों आपका रखा है बी का का मतलब गुणा चार बटे पाँच, तो इतना आपका रखा है। तो यहाँ से दोस्तों आप देखेंगे तो आपका हो जाएगा ए बराबर ए बटा बी बराबर कितना आएगा, ए बटा बी बराबर कितना आपका हो जाएगा, आपका हो जाएगा चार बटे पाँच, ठीक है, सही है। और दोस्तों आपका यहाँ पर क्या रखा है, आप रखा आपको है कि बी बराबर सी का, तो आप लिखेंगे बी बराबर और आप लिखेंगे सी का पाँच बटे दो, सी का पाँच बटे दो, तो सी और का का मतलब गुणा पाँच बटे दो कर देंगे। तो यहाँ से दोस्तों आपका बी अपान सी आएगा, वो कितना आएगा आपका आएगा पाँच बटे दो यहाँ पर आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप एक बात समझिएगा, यहाँ पर दोस्तों आपने ए बटा बी निकाल दिया है, आपका आ गया चार बटे पाँच, आपने बी सी निकाल दिया आपका आ गया पाँच बटे दो। अब आपका देखिए इस वाला ये भी अनुपात आपका आ गया, ये भी अनुपात आ गया, तो इसको हम वैसे लगाते हैं, हम लिखते हैं यहाँ पर दोस्तों ए अनुपात बी आपको रखा है कितना, चार अनुपात पाँच आपको रखा है, ठीक है। अगर हम बी अनुपात सी की बात करें कितना आपको रखा है, पाँच अनुपात दो रखा है, ठीक है। अब दोस्तों जब भी ऐसी कंडीशन आपकी बने कि आपका बी का मान बिल्कुल सेम हो, जब आपका बी का मान कैसा हो, बिल्कुल ही सेम हो, तो इसका मतलब होता है कि देखिए बी आपका दोनों जगह है और दोनों जगह अगर आपका बी का मान बिल्कुल सेम सेम है तो इसका मतलब ए का मान भी चार होगा और बी का मान यही दो वाला होगा, ठीक है। तो ए और बी, ए और सी में आपको अनुपात पूछा गया, आपका हो जाएगा चार अनुपात दो और आप हल करेंगे आपका आएगा दो अनुपात एक। तो दोस्तों यही आपका बन जाएगा दो अनुपात एक वाला, और ऑप्शन नंबर दोस्तों आपका यहाँ पर बी वाला बनेगा, ठीक है, दो अनुपात एक बिल्कुल ही राइट आंसर आपका दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा।
फिर दोस्तों आपको इसके बाद में समझना है प्रश्न नंबर पाँच, यहाँ पर आपका सवाल क्या करा है इसको भी आप लोग यहाँ पर समझ लीजिएगा। ए अनुपात बी आपको रखा है, बी अनुपात सी रखा है, सी अनुपात डी रखा है और आपसे ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी आपसे यहाँ पर पूछा गया है, तो इसको भी देखिएगा। आप सबसे पहले इसको नोट कर लीजिएगा। आपको रखा है ए अनुपात बी कितना रखा है, आपको रखा है तीन अनुपात चार, ठीक है। थोड़ा दूर दूर लिखते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए, ठीक है। तीन अनुपात चार आपको रखा है, ठीक है। फिर दोस्तों आप देखेंगे बी अनुपात सी आपको रखा है, कितना रखा है, आपको रखा है पाँच अनुपात चार। फिर आपको सी अनुपात डी रखा है, कितना रखा है, आपको रखा है तीन अनुपात पाँच। जो आपके अनुपात हो वो इसी क्रम में दे रखे हो, ए के बाद बी, फिर बी सी, फिर सी डी में। और जब आपसे पूछा इसके बारे में आपसे पूछा कि ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी कैसे निकालेंगे, तो बिल्कुल सिंपल तरीका है, बिल्कुल ही सिंपल तरीका आपका यहाँ पर है। तो कैसे लगाएंगे ये आपको दोस्तों यहाँ पर समझ लेना है। तो देखिएगा आप इन सब के गुणा करेंगे और पहले नंबर पर यहाँ पर लिख देंगे, इन सब के गुणा करेंगे पहले नंबर पर लिख देंगे। देखिए पाँच तिया पंद्रह तिया पैंतालीस, तो आपका आएगा पैंतालीस अनुपात। अब दोस्तों यहाँ पर इसके बाद देखिए क्या करेंगे, इसकी इसकी गुणा करेंगे, इन दोनों गुणा करेंगे तीनों की, और बीच में लिखेंगे। देखिए चार पंचे बीस तिया साठ आपका यहाँ पर आएगा अनुपात। ये देखिए ए और बी में अनुपात निकल चुका है, ठीक है। फिर सी की बात करेंगे तो आप इसकी इसकी गुणा करेंगे, इसमें ठीक इस प्रकार से इस वाले गुणा करेंगे, चार चौका सोलह तिया अड़तालीस आप यहाँ पर लिखेंगे और अनुपात। और देखिए इसकी गुणा इसमें कर देंगे, चार चौका सोलह अपना चार चौका सोलह पंचे अस्सी, तो आपका आएगा इतना, ठीक है, पैंतालीस साठ अड़तालीस अस्सी। तो इस प्रकार से दोस्तों आपका इतना बनेगा। अब आप लोग यहाँ पर देखिएगा कि आपको ये वाले किसी से कटेंगे, अगर एक कट जाए तो आप काट दीजिएगा, ना कटें तो आप लोग ऑप्शन को चेक करिएगा। पैंतालीस साठ अड़तालीस अस्सी, यहाँ पर देखिए पैंतालीस साठ अड़तालीस बिल्कुल सही है आपका दोस्तों, यहाँ पर सी वाला बन जाएगा पैंतालीस साठ अड़तालीस अस्सी। तो इस प्रकार से आप लोग सभी में अनुपात निकाल सकते हैं और अनुपात वाला सवाल आपके एग्जाम में भी कभी-कभी आ जाता है। चलिए दोस्तों इसके बाद हम देखते हैं प्रश्न नंबर छः को, और यहाँ पर आप देखेंगे प्रश्न नंबर छः, यहाँ पर दो संख्याएं पाँच अनुपात छः में हैं, यदि प्रत्येक संख्या में से छब्बीस घटा दिया जाए तो संख्याएं दो अनुपात पाँच में रह जाती हैं, संख्याएं बताइए। ठीक है, इतना सवाल तो आपने पढ़ लिया है। अब आप नोट कर लीजिएगा, आपकी दो संख्याएं हैं, एक पहले संख्या फर्स्ट संख्या, एक सेकंड संख्या है, इनका अनुपात आपका है पाँच अनुपात छः, और जब प्रत्येक में से छब्बीस को घटा दें तो आपका अनुपात हो जाएगा दो अनुपात पाँच। दोस्तों एक काम करिए, यहाँ पर यहाँ पर आप लोग एक चीज़ चेक करिएगा, इसका अंतर कितना है एक और इसका अंतर कितना है तीन, ये आपका अंतर अलग अलग है। आप लोग इस वाले अंतर को बिल्कुल बराबर कर दीजिएगा। कैसे करते हैं नहीं पता है आपको तो आप यहाँ पर सीखिएगा अंतर बराबर करने का क्या तरीका होता है। जैसे आप देखेंगे यहाँ पर किसका अंतर है, यहाँ पर आपका सिर्फ पाँच और छः मतलब एक का अंतर है, तो एक का अंतर है तो इसका मतलब आप लोग इस वाली संख्या में एक से गुणा करेंगे, इस वाले में कितना अंतर है, तो पाँच और दो में तीन का अंतर है, तो आप ऊपर वाली संख्या में तीन से गुणा कर देंगे। देखिए कितना आपका बनेगा। आपका दोस्तों यहाँ पर देखिए मैं इस तरफ लिख रहा हूँ, ठीक है। आपका जो पहली और दूसरी में अनुपात आपका बन रहा है ना, वो कितना बन रहा है, देखिए पाँच तिया पंद्रह अनुपात छः तिया अठारह, और यहाँ पर आपका कितना बना, आपका बना दो एकन दो अनुपात पाँच एकन पाँच। अब देखिए इसका अंतर कितना आपका आ रहा, इसका अंतर पंद्रह दो, मतलब इसमें तेरह का अंतर हो रहा है, और यहाँ पर अठारह में पाँच तेरह का अंतर यहाँ पर हो रहा है, तो आपका अंतर बिल्कुल सेम हो गया है, तेरह का यहाँ पर भी, तेरह का यहाँ पर भी। और आपको इनके बीच का अंतर रखा है छब्बीस घटा दें, तो कहने का मतलब है यहाँ पर, यहाँ पर दोस्तों आपको तेरह की वैल्यू रखी है छब्बीस, और एक की वैल्यू आप निकाल सकते हैं, आपकी आएगी दो। और आपसे कहा गया है कि संख्याएँ बताइए, तो आप आसान तरीके से संख्याओं को बता सकते हैं। आप इस वाले को यहाँ पर देखेंगे और संख्या बताइएगा। एक की वैल्यू दो, तो पंद्रह की वैल्यू आपकी होगी तीस कामा, और कितने अठारह दूना कितना छत्तीस, तो आपका हो जाएगा तीस छत्तीस। तो तीस छत्तीस का मतलब ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर बी वाला बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है, तीस कामा छत्तीस। तो इस तरीके से आपका बी ऑप्शन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। आप चाहते तो इसमें एक्स मान के भी लगा सकते थे, वो भी दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, तो आप उसको भी यहाँ पर देख लीजिएगा कि उससे आप लोग कैसे लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पर आप सबसे पहले क्या करते हैं, जो आपकी संख्याएँ थी आप इसको लिख लेते हैं। यहाँ पर क्या करते हैं, आप संख्याएं मान लेते पाँच एक्स मेरी हो गई पहली संख्या और दूसरी हो गई छः एक्स। अब देखिए सवाल करा है प्रत्येक में से छब्बीस घटा दिया जाए। देखिए आपकी संख्या है पाँच एक्स और छः एक्स, प्रत्येक में से छब्बीस को आप माइनस करेंगे तो आपका कितना है, तो आपकी संख्या है दो अनुपात पाँच के अनुपात में रह जाएंगी, तो आपका दो बटा पाँच आपका इतना बनेगा। तो बस दोस्तों आपका ये समीकरण बन गया है। आप लोग इस समीकरण को सॉल्व करते तो आपका आंसर निकल के आ जाता, ठीक है। तो आप चाहें तो जिस टाइप से आप चाहें सवाल को लगा सकते हैं, जैसे आपको आसान लगे। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे सवाल नंबर आपके लिए आ चुका है सात नंबर, और यहाँ पर दोस्तों आप देखिएगा कि आपका सवाल यहाँ पर क्या सॉल्व होगा। देखिए आपको यहाँ पर भी देखना है, दो संख्या दो अनुपात पाँच के अनुपात में है। देखिए पहली संख्या और दूसरी संख्या, और दोनों का आपको अनुपात रखा है दो अनुपात तीन, और आपसे कहा जाए प्रत्येक में सात जोड़ा जाए तो अनुपात पाँच अनुपात सात होता है, मतलब पाँच अनुपात सात आपका हो जाता है। मैंने अभी आपको बताया था कि सबसे पहले आप लोग इसका अंतर देखिएगा, दो पाँच में अंतर तीन का है और चार तीन तीन चार सात में चार का है, अंतर अलग अलग है। अगर आपका अंतर अलग अलग है तो इसको सेम करिएगा। सेम करने का तरीका क्या होता है, इसका अंतर जितना भी हो, एक का अंतर है ना, तो आप इसमें एक से गुणा कर देंगे यहाँ पर, और इस वाले में अंतर कितने का है, दो का अंतर, तो आप इसमें दो से गुणा कर देंगे। अब देखिए कितना बना यहाँ पर दोस्तों आपका बन रहा है दो दूना चार अनुपात तीन दूना छः, और यहाँ पर आपका बन रहा है कि पाँच एकन पाँच अनुपात सात एकन सात। अब दोस्तों आप लोग यहाँ पर देखिएगा कि आपका यहाँ पर कितना बना है, देखिए यहाँ पर यहाँ पर देखिए चार पाँच एक का, और यहाँ पर देखिए छः सात एक का, तो यहाँ पर दोस्तों आपका एक एक का बन रहा है। तो इसका मतलब है कि आपकी एक की वैल्यू जो है वो आपके यहाँ पर कितनी है, सात जोड़ा जाए तो सात है, एक की वैल्यू दोस्तों आपकी हो गई सात। आपसे कहा संख्याएँ बताइए, तो दोस्तों अब आप संख्याएँ बताइए, संख्या आपकी ये वाले अनुपात में थी, देखिए सात चौक अट्ठाईस, सात चौक बयालीस, तो आपका कितना होगा अट्ठाईस बयालीस। तो अट्ठाईस बयालीस आपको रखा है कितने में, ए वाले में आपको रखा है। तो यहाँ पर दोस्तों आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पर दोस्तों आपका हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आप लोग देखिएगा सवाल नंबर आपके लिए आ चुका है आठ नंबर, इसको देखिएगा। दो संख्याएं, दो संख्याओं का योग पच्चीस, उनका अंतर पाँच है, दोनों संख्याओं का अनुपात ज्ञात कीजिए। संख्याओं का योग पच्चीस, अंतर पाँच है। देखिए योग का मतलब जोड़, हमने संख्याएं मान ली एक्स कामा वाई, तो इनका योग कितना है, योग इनका तो है पच्चीस, इसको नोट करेंगे। इनका अंतर कितना है पाँच, इसको भी नोट करेंगे हम लोग। और सबसे पहले दोस्तों हमें यहाँ पर एक्स वाई का मान निकालना पड़ेगा। तो देखिए वाई से आप वाई को कैंसिल कर देंगे, आपका बचेगा दो एक्स बराबर तेईस, तो आपका दोस्तों यहाँ से एक्स कितना आ गया पंद्रह, ठीक है। अब दोस्तों आपने यहाँ पर एक्स का मान पंद्रह निकाल दिया है। अब आप लोग इस वाले पंद्रह को आप कहाँ पर रखेंगे बताइएगा। हमने मान लिया मैं इस वाले में रखूँगा, इस वाले में तो देखिए पंद्रह रखेंगे, पंद्रह माइनस का वाई बराबर, या आप एक काम करिए इस वाले में देखिए ऊपर रख लीजिएगा, जिससे कि हमारे सवाल जल्दी सॉल्व हो। देखिए यहाँ पर आप क्या करेंगे, पंद्रह प्लस का वाई बराबर पच्चीस, तो इसका मतलब वाई का मान अगर हम यहाँ पर दस रखेंगे तो पंद्रह दस कितना होगा पच्चीस, तो बिल्कुल सही है। तो आपका वाई का मान कितना दोस्तों यहाँ पर है दस है वाई का मान, ठीक है। आपसे पूछा गया दोनों संख्याओं का अनुपात का मतलब एक्स अनुपात वाई, तो कितना होगा पंद्रह अनुपात दस, और इसको हल करेंगे आपका आएगा पाँच से काटेंगे तीन, पाँच से काटेंगे पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूना दस, ठीक है। तो आपका बनेगा दोस्तों यहाँ पर तीन अनुपात जो, और ऑप्शन दोस्तों आपका यहाँ पर बी वाला बिल्कुल राइट आंसर होगा, ठीक है। कितना होगा तीन अनुपात दो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे सवाल नंबर आपके लिए आ चुका है नौ नंबर। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर देखेंगे प्रश्न नंबर नौ, यदि तीन संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात दो अनुपात एक है, उनके वर्गों का आधा बहत्तर है, तो सबसे छोटी संख्या का वर्ग क्या है। देखिए आपको तीन संख्याएं आपको रखा है इस अनुपात में है, तो आप इनको नोट कर लेंगे। आप तीन संख्या पर निकाल देंगे तो आपके देखिए कितनी बनेंगी, आपकी बनेंगी तीन एक्स कामा दो एक्स कामा एक्स, ये आपकी संख्या हो गई, ठीक है। और आपसे कह रहा उनके वर्गों के योग का आधा बहत्तर है। अब इसको देखिएगा इनके वर्गों का योग, तो देखिए तीन एक्स का स्क्वायर इसका वर्ग हो गया, और दो एक्स का स्क्वायर इसका ये इसका वर्ग हो गया, और क्या लिखा लिखा उनके योग का आधा, वर्गों का नहीं लिखा है दोस्तों यहाँ पर, उनके योग का आधा। योग का आधा का मतलब क्या हुआ, योग का आधा का मतलब हुआ तीन एक्स प्लस दो एक्स प्लस एक्स अपान में दो, ये दोस्तों आपको रखा है बहत्तर। आप जब इसको हल करेंगे आपका देखिए तीन दो पाँच एक आपका हुआ छः एक्स बटा दो, कितना हुआ आपका हुआ बहत्तर। और इसको दोस्तों आप हल करेंगे दो इक्कन दो आपका जाएगा, दो तीन छः तीन बार जाएगा, और तीन इक्कन तीन आपका जाएगा, तीन दूना छः बचा एक तीन चौका बारह। तो आपका दोस्तों यहाँ पर एक्स कितना आ गया, आपका आ गया ट्वेंटी फोर, कितना आपका आ गया, आपका आ गया चौबीस।
आपसे दोस्तों यहाँ पर कहा गया है कि सबसे छोटी संख्या का वर्ग, सबसे छोटी संख्या आपकी थी एक्स और एक्स का मान दोस्तों आपका आ गया चौबीस और आपसे कहा गया इसका वर्ग, तो कितना होगा इसका वर्ग पाँच सौ छिहत्तर। तो इस तरीके से दोस्तों आपका सवाल नंबर, सवाल का आंसर जो है वो ऑप्शन नंबर ए वाला हो जाएगा पाँच सौ छिहत्तर। और फिर दोस्तों आपको इसके बाद समझना है, आपका यहाँ पर दस नंबर क्वेश्चन है। यहाँ पर दोस्तों आपको ए अनुपात बी मतलब पी अनुपात क्यू अनुपात आर आपको दे रखा है और आपसे कहा गया है कि पी अपान क्यू अनुपात क्यू अपान आर अनुपात आर अपान पी कितना होगा। देखिए क्या करेंगे, आपसे कहा गया पी अपान क्यू, तो देखिए पी का मान कितना है चार और क्यू है पाँच, तो आप लिख लेंगे चार बटा पाँच अनुपात क्यू अपान आर, तो देखिए क्यू आर ये वाला है कितना है पाँच बटा छः है और आर अपान पी कितना आपका है छः बटा चार, इतना आपको रखा है, ठीक है। अब देखिए आप लोग आप लोग पाँच छः चार का लेंगे एलसीएम, तो कितना दोस्तों आपका यहाँ पर आएगा पाँच छः चार का एलसीएम कितना आएगा आपका आएगा साठ। तो आप इस पूरी संख्या में दोस्तों आप लोग साठ से गुणा कर देंगे, ठीक है। अब देखिए इसको हल करना आपको, देखिए क्या करेंगे आप लिखेंगे चार बटे पाँच गुणा करेंगे यहाँ पर भी साठ से अनुपात पाँच बटे छः यहाँ पर गुणा करेंगे साठ से अनुपात और छः बटे चार यहाँ पर भी दोस्तों आप लोग साठ से गुणा कर देंगे। कितनी बार जाएगा देखिएगा पाँच इक्यावन पाँच आपका जाएगा बारह बार, ठीक है। तो बारह चौक कितना अड़तालीस हुआ अनुपात छः इक्यावन छः छः दशमलव साठ आपका जाएगा तो आपका हुआ पचास अनुपात चार इक्यावन चार आपका जाएगा पंद्रह बार, तो पंद्रह छक्का आपका हुआ नब्बे। तो अड़तालीस पचास और कितना दोस्तों यहाँ पर आपका दोस्तों आ रहा है अड़तालीस पचास नब्बे। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पर ऑप्शन की बात करेंगे, देखिए आप कहीं पर नहीं दिख रहा है तो आप एक काम कर देंगे, अब जो आपका आया है ना यहाँ पर आया आपका आया है अड़तालीस अनुपात पचास अनुपात नब्बे, आप लोग इसको थोड़ा सॉल्व कर दीजिएगा, दो से काट दीजिए, आपका आएगा चौबीस अनुपात पच्चीस अनुपात पैंतालीस, तो आपका आएगा चौबीस पच्चीस पैंतालीस। अब आप देखेंगे चौबीस पच्चीस पैंतालीस आपको यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी में दिख रहा है, तो इस प्रश्न के लिए आपका दोस्तों डी वाला बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों इस प्रकार से आपके यहाँ पर Part 2 में भी दस सवाल थे और दस सवाल दोस्तों मैंने आपको यहाँ पर बता दिए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप लोग वीडियो को लाइक करिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इससे पहले का पार्ट नंबर एक को भी आप लोग देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।